जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। आरजे Sayema का नाम इस समय मतलब अधिकतर लोग जानने लगे हैं, साथ ही साथ सबा नकवी को भी सभी लोग जानने लगे हैं। लेकिन कश्मीर में अभी पिछले कुछ समय से जो घटनाक्रम चल रहा है जिसमें कि आतंकी लोगों को मतलब क्या कर रहे हैं आप सभी जानते हैं, बाहर के लोग जो हैं, ख़ास तौर पर यूपी बिहार के लोगों को। लेकिन समझने वाली बात यह है कि ये सब जो चीज़ें चल रही हैं ये क्यों चल रही हैं या एकदम से क्यों हुई। मतलब जैसे कि आरजे Sayema की भी अगर हम बात करें या फिर अ, सबा नकवी की भी हम बात करें, इन लोगों ने कश्मीर में जो चीज़ें हो रही हैं उनकी निंदा तो करी, लेकिन उस निंदा के साथ साथ उन्होंने अपनी बात भी उसमें लगा दी। जैसे कि सबसे पहले मैं आपको बताऊं तो हाँ, आरजे Sayema ने लिखा कि everything about Kashmir, Kashmir needs to be understood only by Kashmiri people, only and only by them. मतलब कश्मीर की बात सिर्फ कश्मीरी लोग ही समझ सकते हैं और कोई भी नहीं। पहली बात तो ये, मतलब कश्मीर की बात हम लोग ऐसे कर रहे हैं जैसे कश्मीर भारत से कोई अलग हिस्सा। चलिए ठीक है, पहली बात ये हो गई। इसके बाद सबा नकवी लिखती हैं, इन्होंने एनडीटीवी के एक ट्वीट के ऊपर कोटेड ट्वीट करते हुए लिखा कि the problem takes a twisted turn and just so we are clear that clear what was done on August five two years ago has not helped. Help नहीं करा है। मतलब जो तीन आर्टिकल तीन सौ सत्तर दो साल पहले हटाया गया था कश्मीर से, जम्मू कश्मीर से, उसने किसी भी तरह से मदद नहीं करी, इनका ये कहना है। तो मुझे एक चीज़ समझ में नहीं आती कि क्या उसके पहले कश्मीर के हालात बहुत अच्छे थे, शांति व्याप्त थी? क्योंकि जहाँ तक मुझे ध्यान है कि जब से आर्टिकल तीन सौ सत्तर हटा है उसके बाद से इस तरह की घटनाओं में खास तौर से जो स्टोन पेल्टिंग होती थी, पत्थरबाजी जो होती थी, उसमें खासी कमी आई है, है ना। नहीं तो आप जैसे ही रिपोर्टर्स इन्हीं चीज़ों को कवर करते थे और सामने खबरें आती रहती थी कि देखिए ये लोग आज़ादी चाहते हैं, तो वो स्टोन पेल्टिंग कम हुई है। लेकिन जिस एक चीज़ ने मेरा सबसे ज़्यादा ध्यान खींचा है वो ये कि जैसे ही इस साल पंद्रह अगस्त को अफगानिस्तान में तालिबान का कब्जा हुआ, उसके बाद इस तरह की घटनाएं होना शुरू हो गई। अब किसको अफगानिस्तान के हुए कब्जे से कॉन्फिडेंस मिला है ये तो मैं नहीं जानता, ये जानकार लोग बहुत अच्छे से जानते होंगे, लेकिन मुझे ये नहीं लगता कि दो साल पहले जो आर्टिकल तीन सौ सत्तर का रिवोक हुआ था उसके कारण ये चीज़ें हो रही हैं या बीजेपी इस चीज़ में डायरेक्टली लिंक्ड है। और सबसे बड़ी बात, ऐसे समय पर जब हमें इन चीज़ों को सुधारने के लिए कोशिश करनी चाहिए, ये समय वो नहीं होता कि जब आप किसी के ऊपर आरोप प्रत्यारोप करें या कुछ भी करें। अब ऐसे में इन लोगों को कई सारे ट्वीट्स, मतलब अब सीधी सी बात है, आप सोशल मीडिया पर अपने विचार रखेंगे तो आपको कुछ लोग पलट के भी विचार देंगे। तो ऐसे में आरजे Sayema ने जब ये ट्वीट किया तो उसके बाद अमन चोपड़ा ने इसको लेकर ट्वीट किया। वो लिखते हैं कि yes and rest all Biharis Pandit Sikhs are meant to be killed by Islamic terrorist. This is the same message those terrorist want to give by targeting targeted killings. Kashmir is India and India is Kashmir. Every Indian has the right to speak about Kashmir. मतलब कश्मीर के बारे में बोलने का हर एक भारतीय को पूर्ण अधिकार है, ऐसा नहीं है कि कश्मीर के ऊपर सिर्फ किसी एक का ही है। Sayema ने इसके ऊपर ट्वीट करते हुए लिखा कि all I am saying is we need to understand the issue that That the Kashmiri population face from, यहाँ पे फ्रॉम उन्होंने मैसेज करके लिखा है from them, we need to involve them them in solution building exercise too. I see everybody else talks about Kashmir but the Kashmiri themselves, we need to listen to them. तो आपको क्या लगता है कश्मीरियों की बात नहीं सुनी जाती? और कश्मीरों की बात अगर हम करते हैं तो इनको रिप्रेजेंट करने के लिए कौन आ जाता है? महबूबा मुफ्ती, उमर उमर अब्दुल्ला, जो कि सबसे पहले पाकिस्तान की बात करते हैं कि भाई पाकिस्तान को समझो, पाकिस्तान के साथ ऐसा करो, पाकिस्तान के साथ वैसा करो। पाकिस्तान जो यहाँ कर रहा है इन लोगों को वो चीज़ें दिखाई नहीं देती। इसके अलावा और भी कोई उन्होंने कुछ ट्वीट किया, जैसे कि एक मोनिका ने ट्वीट किया था कि legitimizing the brutal murder for UP Bihar migrants by terrorist in Kashmir, how low can one stoop. इसके ऊपर Sayema ने लिखा कि miss misinterpreting and misquoting someone as so casually, how low can you stoop. वाद विवाद की स्थिति बन गई भैया। एक और ट्वीट किया है Sayema जी ने, ये लिखती हैं कि if you have a problem misunderstanding simple English, let me translate it for you. Kashmir के हालात, मुद्दे, समस्या, समाधान, उपाय कश्मीर के लोगों से ही जाने, सिर्फ उनके ही। मतलब जो वहाँ पे सॉल्यूशन निकलना है वो सिर्फ कश्मीर के लोग ही तय कर सकते हैं और कोई तय नहीं कर सकता। मतलब अगर एक बच्चा कोई गलती कर रहा है तो उसको सही गलत की समझ ही खुद ही करनी होगी, कोई और नहीं कर सकता। अरुण बोथरा ने ट्वीट किया था कि every Indian has a right and duty to worry and speak about Kashmir, जिसके ऊपर इन्होंने लिखा कि of course, however if one seriously wants to understand the issues, challenges, struggles, pain, solution, one must only ask the people of Kashmir. मतलब ये बार बार उसी बात के ऊपर करेंगे अगर किसी को कुछ करना है तो भैया कश्मीर के लोग ही कर सकते हैं, इसके अलावा कोई भी नहीं कर सकता। अच्छा, Sayema जी ने इतना बोल दिया तो सबा नकवी जी कैसे पीछे रह सकती थी? इन्होंने भी एक ट्वीट में लिखा कि the problem takes a twisted turn, वही पाँच साल पहले वाली बात। लेकिन जब इनको भी थोड़ा आउटरीच दिखा तो इन्होंने अभी कुछ देर पहले ट्वीट किया कि the killing of migrant workers in Kashmir is one of the most perverse and terrible things to happen in recent times, just heart breaking. अब देखिए, इस ट्वीट में सीधे तौर पर निंदा थी और कुछ भी नहीं। मतलब बीजेपी ने ये किया, बीजेपी ने वो किया, आर्टिकल ये हट गया, वो कर गया, कुछ भी नहीं। अगर आपको इस चीज़ की निंदा करना है तो बिना प्रोपेगेंडा घुसाए भी तो आप उस चीज़ के बारे में बोल सकते हो ना। क्या हर बार इतना ज़रूरी हो जाता है कि आपको हर एक चीज़ को इसी तरीके से कोट करना पड़े? मतलब एक जो बात मेरे मन में आती है वो मुझे ऐसा लगता है कि यार आपको किसी चीज़ के बारे में अगर बोलना है तो आप स्ट्रेट फॉरवर्ड बोल दीजिए, that would be much better कि। लेकिन अगर आप उस चीज़ को और ज़्यादा घुमाओगे फिराओगे तो यार Public आपसे थोड़ी बहुत तो नाराज़गी होगी ही। तो ये वो ट्वीट है Sayema जी का, ज़रा देख लेते हैं कि इसके ऊपर और क्या रिएक्शंस निकल कर सामने आए हैं। सबसे पहले तो अंकुर जी ने लिखा है कि this is a common bullshit line peddled by Islamist, Kashmiri Pandits were Kashmiri people, they also face the same what Bihari vendors are facing. If it's Kashmir versus non Kashmiri thing, why outsider Rohingyas are welcome by open arms. मतलब हम फिर बाहर के लोगों को क्यों welcome कर रहे हैं? बहुत सटीक बात कही है इन्होंने। रमणिका भट्ट कहती हैं, Sayema ji, I am a Kashmiri Pandit, I openly challenge you, whatever I have witnessed will you put forward as it is. Do do no want to know the reason why we are real Kashmiris? Do you want to know what happened during exodus? If you have guts kindly answer. इन्होंने जवाब मांगा है। इसके आगे शशांक शेखर झा लिखते हैं कि are you a Kashmiri, मतलब क्या तुम कश्मीरी हो? इसके ऊपर आतिफ जावेद ने लिखा है yes we are proud to be a Kashmiri. भैया तो कोई ना कोई तो होगा।
संदीप लिखते हैं कि I am a Kashmiri whose parents did not book for any benefit at time of partition because they were doing all right. Who are you to speak on Kashmir? Every Indian has a right to speak on any matter where national uh, national integration is involved. Only discussion is POK, uh, G, um, Gilgit Baltistan back to India. True Sainik लिखते हैं the original Kashmiri are Hindus, let this let that sink in communal bigot. Kash 1857 लिखते हैं then why you said this, let the Myanmar people do what they want, why Rohingyas should come to their land. इसके ऊपर साइमा ने एक्चुअली एक ट्वीट किया था कि Myanmar is dominated with Buddhist, we have seen the plight of Rohingyas. मतलब ये हिपोक्रेसी होती है, आप एक जगह कुछ और बोल रहे हो, दूसरी जगह कुछ और बोल रहे हो, तो यार आज की डेट में पढ़ लोग पकड़ लेते हैं। डॉक्टर शनी लिखती हैं कि I am a Kashmiri and I welcome input, support, ideas and thoughts from everyone including other Indians. It's called being open minded. Other Kashmiri should try it some time. <laughs> Shivram Pratap लिखते हैं Kashmir like other parts of India belongs to every Indian. Everything about India needs to be understood only from Indians, only and only by them. Jai Hind and period. Chandra लिखते हैं so Indian government can't decide what's right for the Kashmir because funds and schemes for the development of Kashmir are coming directly from Pakistan. With the same logic, who T F are you to decide what's right for India? Obvious सी बात है यार, थोड़ी सी परेशानी मुझको तो ये होती है कि भाई कश्मीर के डेवलपमेंट के लिए जो पैसा जा रहा है, कि अगर आज की डेट में मैं टैक्स दे रहा हूँ या और सारे जो आप में से भी कई सारे लोग हैं जो टैक्स पे कर रहे हैं इंडियन गवर्नमेंट को, तो कश्मीर के डेवलपमेंट में भैया जो पैसा खर्च किया जा रहा है वो इंडियन टैक्स पेयर्स का ही पैसा होता है, ऑब्वियस सी बात है। और हम एक डेमोक्रेसी वाली कंट्री में रहते हैं जहाँ पे डेमोक्रेसी है, भले ही हमारे देश के राजनेता इस बात को माने या ना माने विपक्ष वाले, लेकिन डेमोक्रेसी है। तो ऐसे में आप ये कैसे कह सकते हो कि भैया इस मुद्दे के ऊपर सिर्फ यही लोग बात कर सकते हैं और कोई बात नहीं कर सकता? भाई कई बार क्या होता है, अगर आप किसी मुसीबत में पड़े होते हो तो आपको उस चीज़ का सॉल्यूशन समझ में नहीं आता, लेकिन अगर बाहर से कोई व्यक्ति उस चीज़ को देख रहा होता है तो वो ज़्यादा अच्छे से उस चीज़ को समझ सकता है कि यार यहाँ पे अगर ऐसा करेंगे तो शायद इसको हम बेहतर तरीके से कर सकते हैं। इस चीज़ को समझना ज़्यादा कठिन नहीं है, बस समझने के लिए आपको अपना दिमाग खुला होना चाहिए। ठीक वैसे ही जैसे हम कश्मीर के मामले में ओपन माइंडेडनेस दिखा रहे हैं, अगर आप दिमाग बंद करके बैठेंगे तो ना कश्मीर का मुद्दा सॉल्व होगा और ना आपको कोई चीज़ समझ में आएगी। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।